मत हो न निराश करो मन को, निश्चय कर अपनी जीत करो। सारे कांग्रेस के भाई बहनों से जो इतने चुनौतीपूर्ण समय में इस समय कुछ दुखी भी हैं, कुछ हर्षोल्लासित भी हैं। दुखी इसलिए कर, एक एक करके पार्टी के नेता पार्टी का दामन छोड़कर जा रहे हैं। लेकिन आपको दीपक भाई नमस्कार, आप कार्यकर्ता साथियों को यह बताना चाहती हूं कि कोई भी दल कार्यकर्ता से चलता है, नेता से नहीं। नेता आते हैं और जाते हैं, अवसरवादी होते हैं, लालची होते हैं और पद प्रतिष्ठा पा जाने के बाद वो कार्यकर्ता को दूध में से मक्खी की तरह बाहर भी निकाल देते हैं। ये राजनीति का चरित्र है, ये कड़वा ही सही लेकिन सच है। ऐसे में जो इस समय चल रहा है Uttarakhand कांग्रेस में, उसे आप पतझड़ कह सकते हैं। अभी मेरी बात अपने वरिष्ठ, अपने ताऊ शूरवीर सिंह सजवान जी से हो रही थी। मन उनका भी दुखी था, लेकिन एक आस उनके मन में भी थी और मुझे ढांढस बधा रहे थे। उनको नहीं जानकारी थी कि ढांढस बधाने जैसा ऐसा कुछ नहीं है, मनोबल इतनी जल्दी गिरता नहीं, लेकिन बड़ा होने के नाते उन्होंने सर पर हाथ रखना जरूरी समझा। ऐसे ही पार्टी के सभी बड़े करें तो मुझे लगता है कि कार्यकर्ता का मन उदास नहीं होगा। ऐसे में एक एक करके लोग पार्टी तो छोड़ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी इस मुगालते में है कि उसने कांग्रेस खत्म कर दी। कांग्रेस किसी चिड़िया का नाम नहीं है या किसी फूल पत्ते का नाम नहीं है। कांग्रेस बहुत बड़ा समुंदर है, कांग्रेस कार्यकर्ताओं से लबरेज है। आप एक आध छोटे नेता बड़े नेता ले भी गए तो कांग्रेस पार्टी को आप समाप्त कर देंगे, ये आप मुगालते में है, बहुत बड़ी गलतफहमी में है और कहीं ना कहीं अब आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी संकट में है साथियों, बहुत बड़े संकट में है, क्योंकि ले तो जा रहे हैं लेकिन इनका करेंगे क्या, इनको रखेंगे कहां, इनको बैठाएंगे कहां, इनको देंगे कहां, क्या। तो ऐसे में अब फ्रस्ट्रेशन जो है वो भारतीय जनता पार्टी के अंदर शुरू होना शुरू होगा। हमारा तो पतझड़ का जो दौर है, हमारी तो फिर नन्ही कोपलें फिर से खिलेंगी, नन्ही कलियां आएंगी और फिर से आपको हरा भरा पेड़ दिखाई पड़ेगा। जैसे मौसम आते जाते रहते हैं वैसे ये दौर भी आते जाते रहते हैं। तो ऐसे में कई कार्यकर्ताओं का, कई साथियों का, समर्थकों का, भाइयों का, बहनों का फोन आ रहा है और मैंने उल्लासित कहा शुरू में, मैं यकीन मानिए कुछ बहुत खुश हैं, कुछ लोगों के जाने से कुछ बहुत खुश हैं, क्योंकि जो सेकंड पंक्ति थी हमारी, जैसे लखपत बुटोला भाई है, ऐसे कई मेरे भाई बहन हैं जिनके अंदर मादा है पार्टी को दोबारा जिंदा पुनर्जीवित करने का, तो हार मानने की कतई जरूरत नहीं है, दुखी होने की जरूरत नहीं है। परिणीता का फोन आया, सोनिया आनंद का फोन आया, उधर से राजेश नेगी भाई का फोन आया, फोन पर फोन बज रहे हैं, लेकिन सब उदास जरूर है क्योंकि अपने साथियों के साथ एक लगाव तो हो ही जाता है और हर एक को एक एक शौक लगा है, हर एक स्तब्ध है कि राजेंद्र भाई ने ऐसा कैसे कर दिया, फलाना ने ऐसा कैसे कर दिया।
उसको तो हम भैजी कहते थे, उसको तो हम बहन मानते। वो दूसरों की पार्टी को तोड़ फोड़ करके अपनी पार्टी में सम्मिलित कर रहे हैं और चुनाव जीतने का क्या कयास लगा रहे हैं, जीतने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि अपनी पार्टी के कार्यकर्ता में उनको दम नजर नहीं आ रहा। उनको लग रहा है ये केवल भीड़ है, या ये मुंह में राम बगल में छुरी वाले हैं, या ये केवल जय श्री राम वाले हैं, बाकी इनसे होता जाता कुछ नहीं है। तो इसलिए शायद कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को तोड़ा जा रहा है। लेकिन अब तो मुझे उनको कांग्रेस का कहने में भी शर्म आ रही है, क्योंकि उनको कहीं चुल्लू भर पानी अब अपने लिए ढूंढना चाहिए। जिन्होंने कपड़ों की तरह पार्टी बदली, जिन्होंने अवसरवादिता की सारी पराकाष्ठाओं को दूर कर दिया, सारी परिभाषाओं को फेल कर दिया, जिन्होंने अंकिता के लिए लड़ने की बात कही, अंकिता की आत्मा की शांति की बातें की, टसुए बहाए, मगरमच्छ के आंसू बहाए, लेकिन आज अंकिता के हत्यारों के साथ, बलात्कारियों के साथ जाकर खड़े हो गए। अपने आप को आईने में देखने लायक भी नहीं है वो लोग, खुद का सामना भी नहीं कर पा रहे। और आप और मैं एक ऐसी पार्टी से बिलोंग करते हैं जिस पार्टी ने ना ही सिर्फ इस देश को आजाद कराया, बल्कि जिस पार्टी ने यहां लोकतंत्र की जड़ों को मजबूत किया, जिस पार्टी ने संविधान की जड़ों को मजबूत किया, जिस पार्टी ने सारे धर्मों के समुदाय और वर्ग पंथ के लोगों को एक साथ इतने सालों तक एक मुट्ठी एक माला में पिरो कर रखा, ऐसे गौरवान्वित करने वाले इतिहास पुरुष मेरी पार्टी ने दिए हैं। तो मेरा सीना, मोदी जी का पता नहीं छप्पन इंच का है नहीं है, मेरा सीना एक कांग्रेसी कहलाने पर छप्पन इंच का जरूर होता है। आपसे भी मुझे मंटू भाई आ, उम्मीद पर दुनिया कायम है, टिकट अभी मिल जाता तो आगे मेहनत नहीं कर पाती, तो आगे और मेहनत करनी है, टिकट लेना ही लेना है पार्टी का। शायद कमी थी अभी मेहनत में, इसलिए पार्टी ने कंसिडर नहीं किया। मैंने खैर फॉर्मल आवेदन भी नहीं किया था, गलती कुछ मेरी तरफ से भी रही कि मैंने फॉर्मल तरीके से औपचारिक रूप से अपना बायोडेटा या सीवी किसी को नहीं दिया, अपना इंट्रोडक्शन किसी को नहीं दिया, ना मैं दिल्ली दौड़ लगाई, तो कई कई कमियां मेरी ओर से भी रही। वो एक बहुत ही अनौपचारिक घोषणा थी लड़ने की, दावेदारी करने की। अगली बार दमखम से करेंगे। लेकिन इस वक्त जो मौजू मुद्दा, जो बात मुझे आपसे कहनी है वो सिर्फ इतनी है कि मनोबल मत तोड़िए। अगर मनोबल टूट गया तो फिर सब कुछ खत्म हो जाएगा। मनोबल जिंदा रखिए और एक आदमी दस दस आदमियों के बराबर मेहनत करके इनकी बखिया खड़ी कर दीजिए, इनकी पोल खोल दीजिए। मैं ये नहीं कहती कि झूठ का प्रचार करिए, बोलिएगा सच, क्योंकि हम एक संस्कारी पार्टी हैं। सच जनता को जरूर बताइएगा किस तरह से झुटलर पार्टी ने ना कभी किसी ने चाय बेचते देखा, ना कभी किसी ने भिक्षा मांगते देखा। हाँ, साठ और पैंसठ के दशक में आईफिल टावर के सामने अमेरिका में भी और पेरिस में भी फोटो जरूर देखी। तो ऐसे झुटलर नेता की पार्टी जो है उसको बेनकाब करने में कोई आपको शर्मिंदगी महसूस नहीं होनी चाहिए। इनका भर्ती घोटाले से लेकर सेना सोना चोरी से लेकर अग्निवीर से लेकर इनके जिला विकास प्राधिकरण से लेकर इनकी जितनी भी बखिया है, भर्ती घोटाले, हाकम सिंह, संजय धारीवाल, आपका नितिन चौहान और पुलकित आर्या, अंकित आर्या, विनोद आर्या, सब खोल दीजिए। गोदियाल जी जीत रहे हैं, इसीलिए तो अनिल भा, बलूनी भागे भागे दिल्ली गए। और मुझे लगता है कि आने वाले कुछ समय में बलूनी जी का टिकट कट भी जाएगा, क्योंकि नॉमिनेशंस अभी हुए नहीं है। भंडारी जी शायद उसी लालच में गए हैं, टिकट के ही लालच में शायद गए हैं, क्योंकि विधायकी तो खो बैठे हैं, अब विधायक तो वो रहेंगे नहीं। हाँ, बद्रीनाथ की जनता को मुंह दिखाने लायक भी नहीं रहे, क्योंकि जिस बद्रीनाथ की जनता को प्रॉमिस किया था कि तुमको पुनर्वासित कराऊंगा, जोशीमठ से वादा किया था, वो वादा तो उन्होंने तोड़ दिया। तो ऐसे में तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, ये सब भारतीय जनता पार्टी से आए हुए थे, उसी में समाहित हो गए। और आपने और मैंने कांग्रेस को अब जीरो से शुरू करना है, यानी कि हमारे छत्रप तो चले गए सारे, अब कार्यकर्ताओं की बारी। ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ और महत्वपूर्ण पार्टी कार्यकर्ताओं से जल, जल, चलती है, पार्टी कभी नेताओं से नहीं चलती। नेता तो आते जाते रहते हैं साथियों। आपने और मैंने दोगुनी मेहनत करनी है और भारतीय जनता पार्टी को बता देना है कि अभी दिल्ली दूर है, कांग्रेस मुक्त भारत का सपना सिर्फ सपना रह जाएगा, वो भी मुंगेरी लाल का।